वक्त की बड़ी खबर और बड़ी कह सकते हैं कि खुशखबरी जल्दी आने वाली है जो हम आपको बताने वाले हैं। पिछले सत्रह दिनों से सिलक्यारा टनल में फंसे हुए मजदूर कभी भी बाहर आ सकते हैं। ये बड़ी खबर, क्योंकि हलचल टनल के बाहर और अंदर दोनों जगह पे तेज हो गई है। एक के बाद एक कई एम्बुलेंस वहां पे टनल के बाहर मौजूद नजर आ रही हैं, अंदर से बाहर जा रही हैं। मॉक ड्रिल वहां पे शुरू कर दिया गया है, मेडिकल टीमों को, डॉक्टर्स की टीम को तैनात कर दिया गया है। एन डी आर एफ और एस डी आर एफ की टीमें एक के बाद एक वहां पे हलचल में नजर आ रही हैं, अंदर और बाहर जाती हुई। यानी मजदूर कभी भी बाहर निकल सकते हैं। मजदूरों के परिजनों को भी तैयार रहने के लिए कह दिया गया है कि आप उनके कपड़े लेकर तैयार रहिए। तो ये तस्वीरें सीधे हम आपको दिखा रहे हैं सिलक्यारा टनल से, ग्राउंड जीरो से। सबसे पहले ग्राउंड जीरो से हम आपको तस्वीर वो पहुंचाने वाले हैं जब ये इकतालीस मजदूर बाहर निकलेंगे। सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी राहुल प्रकाश का, जो इस वक्त टनल साइट पे ही मौजूद हैं। Over to you Rahul.
देखिए, बिल्कुल तस्वीर वही है। कुछ ही मिनटों में आप देखेंगे कि तमाम इकतालीस जो श्रमिक हैं वो बाहर आ पाएंगे। तस्वीरें यही हैं कि एम्बुलेंस को लगना शुरू हो गया है, एन डी आर एफ की टीम पहले ही जा चुकी है, प्रशासन ने अलर्ट कर दिया है, अलर्ट मोड पर आ गए हैं। यानी साफ है कि कुछ ही देर में हम तमाम उन इकतालीस श्रमिकों को इन एम्बुलेंस के जरिए बाहर आते देखेंगे। उनके परिजन तैयार हैं, तमाम टीम तैयार हैं, एस्कॉर्ट ग्रीन कॉरिडोर में उनको लेकर जाया जाएगा और आप डॉक्टरों की टीम देख रहे हैं। यानी ये आखिरी मोमेंट है, ये वो पल है जब कुछ ही देर में आपके सामने वो श्रमिक सामने होंगे। इकतालीस मजदूर जो तमाम अंदर फंसे थे, जो एक जद्दोजहद कर रहे थे, सत्रहवें दिन आप टीम देख रहे हैं डॉक्टरों की टीम के साथ एम्बुलेंस अंदर जाती हुई है। ये तस्वीर है कि कुछ ही देर में टनल से वो बाहर आ पाएंगे। एक तस्वीर मैं आपको और दिखाने की कोशिश करता हूं कि जिस तरीके से एम्बुलेंस और तमाम प्रशासन अलर्ट मोड पर है, तमाम व्यवस्थाओं के बीच में पहाड़ों के चारों तरफ गांव के लोग आपको नजर आएंगे। वो इस इंतजार में है, देश इंतजार में है कि वो गांव के लिए पूजा कर रहे थे, पूजा पाठ करते हुए मंदिर के नीचे भी आप तस्वीर देखेंगे तो वहाँ पे भी आपको पुजारी नजर आएंगे। वो इस उम्मीद से हैं, यानी आस्था विज्ञान दोनों हैं। यहाँ मान्यता आस्था को लेकर जिस तरीके की बात की जा रही थी कि किस तरीके से यहाँ पे भगवान का आशीर्वाद रहेगा तो वो आएगा, दूसरी तरफ विज्ञान जो है, विज्ञान भी तेज़ी से आगे बढ़ रहा था, टेक्निकल चीज़ें आई थी, आखिरी में मैनुअल वर्क ड्रिल काम आया और तमाम लोगों को निकालने में सक्षम हुआ। और आज तस्वीर हम देखेंगे कुछ ही देर में, बस जिस तरीके की तस्वीर आप देख रहे हैं कि एम्बुलेंस जो है अंदर जा चुकी हैं और तीन एम्बुलेंस अभी गई हैं और माना जा रहा है कि एक के बाद एक एम्बुलेंस जाएंगी और इसी तरीके से उनको बाहर लेके आएंगे। कुछ ही देर में आप वो तस्वीर देख पाएंगे और तस्वीरें यही हैं कि जिसका इंतज़ार आपको, हमको, सभी को था, वो अब कुछ ही देर में पूरा होने वाला है। आप यकीन मानिए तमाम रेस्क्यूअर्स अंदर हैं, N D R F, S D R F और तमाम प्रशासन के वो लोग जो तमाम एक कहा जा सकता है कि जो रेस्क्यूअर जिनको रेस्क्यू करके लाया जाएगा उनके साथ एक एस डी आर एफ के जवान होगा जो अस्पताल तक उन तक पहुंचेगा, डॉक्टरों की एक टीम होगी, एस्कॉर्ट करने वाली टीम होगी और एम्बुलेंस जिस तैयारी में है, आप एम्बुलेंस की तैयारी देख लीजिए किस तरीके की तैयारियां एम्बुलेंस की है। यहाँ पे जिस तरीके से जिस चीज़ का दौर था, अब इंतजार है बस कुछ ही देर का और अब कुछ ही देर में आप तस्वीरें देखेंगे। और ये कहा जा सकता है कि जो भीड़ है वो लगनी शुरू हो गई है। जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी भीड़ आपको नज़र आएगी। गाँव के लोग बाहर आ चुके हैं। अगर चारों तरफ आप देखेंगे तो हर तरीके से आपको लोग नजर आएंगे। ये देखना चाहते हैं, वो जानना चाहते हैं, क्योंकि यही लोग थे जो लगातार आके यहाँ पूजा पाठ कर रहे थे। आप तस्वीरों में आपको दिखाना चाहूँगा, स्थानीय विधायक भी मंदिर के पास मौजूद हैं, स्थानीय विधायक भी मंदिर के पास हैं, जो बोकनाथ मंदिर का स्थापना की गई थी वो भी यहाँ पहुंचे हैं। यानी साफ तौर पे ये दुआओं का दौर था, ये काम विशेषज्ञों का, वैज्ञानिक का दौर था जिन्होंने पूरा काम किया, सक्षमता से किया। और आखिरी में ड्रिल, जो मैनुअल ड्रिल हुई, रेट माइनिंग हुई, उस माइनिंग से जिस तरीके की तस्वीर हमने देखी, यकीन मानिए कल से और आज में हमने वो पूरा एक्शन देख लिया। इस वक्त आप तस्वीरों में देख रहे हैं तमाम अधिकारी हैं, यानी जो कहा जाए कि अब कुछ ही देर की बात है, इस रूट को खाली करा दिया जाएगा। इसी रूट से तमाम इकतालीस लोगों को बाहर निकालते हुए चिन्यालीसौड़ अस्पताल में ले जाया जाएगा। वहां एयर एम्बुलेंस तैयार है, अगर लगता है तो तबीयत ख़राब है तो डॉक्टरों की टीम के साथ उनको एयर एम्बुलेंस के जरिए एम्स ऋषिकेश लेकर जाया जाएगा। यानी तस्वीर यही है कि कुछ ही देर की बात है, कुछ ही देर में आप देखेंगे इकतालीस तमाम उन बंधुओं को जो सत्रह दिन से इस टनल में बंद थे।
ठीक है, ठीक है राहुल, राहुल ठीक है, अपने दर्शकों को बता दें, अपने दर्शकों को बता दें ये तस्वीरें हम आपको टनल के अंदर की दिखा रहे हैं, इसलिए ये तस्वीर बहुत अहम हो जाती है। पिछले सत्रह दिनों से इस तस्वीर का इंतजार हम कर रहे थे। टनल के अंदर अब एम्बुलेंस जा चुकी है, इसी एम्बुलेंस में मजदूरों को बाहर लाया जाएगा और सीधे अस्पताल पहुंचाया जाएगा। पिछले सत्रह दिनों से ये मजदूर अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी लड़ाई, सबसे बड़ी जंग लड़ रहे थे और उसे जीतने के बाद आज ये तमाम मजदूर बाहर निकलने वाले हैं। इसलिए बाहर प्रशासन की, एस डी आर एफ की, एन डी आर एफ की तमाम मेडिकल टीमें जो वो पूरी तरह से तैयार है। ये टनल के अंदर से एक्सक्लूसिव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। अभी तक तीन से चार एम्बुलेंस अंदर जा चुकी हैं, यानी जो प्रोसेस है मजदूरों को निकालने का, हो सकता है वो अंदर शुरू हो गया हो या जल्दी अब ये शुरू होने वाला है। इकतालीस मजदूर बारह नवंबर से टनल में अंदर फंसे हुए थे। कोशिशें लगातार की जा रही थी। पहले ऑगर मशीन से कोशिश की गई थी, लेकिन पिछले दो दिनों पहले ही वो उम्मीद टूट गई थी जब ऑगर मशीन भी टूट गई थी। उसके बाद यह कहा जा रहा था कि अब क्या होगा, क्या ये वक्त महीनों में होगा, दिनों में होगा, लेकिन ठीक दो दिनों बाद आज ये उम्मीद भरी, एक आशा भरी खबर सामने आई कि मजदूर आज ही बाहर, उनका रेस्क्यू कर लिया जाएगा, सुरक्षित उन्हें बाहर निकाल लिया जाएगा। राहुल, ये तस्वीरें अपने आप में काफी अहम है। टनल के अंदर एम्बुलेंस मौजूद है, कितनी, और दूसरा ये भी कितनी एम्बुलेंस वहां पे मौजूद है और एक एम्बुलेंस के अंदर कितने मजदूर होंगे? राहुल।
देखिए, इकतालीस एम्बुलेंस है, एक एम्बुलेंस में एक मजदूर होगा और ये कहा जाए कि डॉक्टरों का साथ एक एस डी आर एफ का जवान होंगे और ये कहा जाए कि पूरी तरीके से जो आपने तीन एम्बुलेंस और ये देखी हैं जिनके साथ एक छोटी एम्बुलेंस को भी भेजा गया है। वजह यह है कि दवाइयों की भी तमाम चीज़ों की इक्विपमेंट्स के साथ भेजा गया है, किसी तरीके की कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि हम मान के चल रहे हैं कि जब उनको बाहर लाया जाएगा, क्योंकि सत्रह दिन से अंदर फंसा होना, भले ही आपने तमाम उनका मनोबल बढ़ाया हो, कुछ ना कुछ मानसिक तौर पर परेशानी ज़रूर होती है। हालांकि दावा ये किया जा रहा था कि तरह हर तरीके से वो ठीक हैं, लेकिन ये आपको अंदर की तस्वीरें जो दिखा रहे हैं कि किस तरीके से तमाम कोशिशें हैं, यानी आप मान के चलिए कि अंदर से कुछ ही देर में, बस कुछ ही देर में आप समझिए एक एम्बुलेंस में एक श्रमिक होगा, उसके साथ डॉक्टर्स की टीम होगी, जो स्ट्रेचर आपने देखा, क्योंकि पहले एन डी आर एफ अंदर जाएगी, एन डी आर एफ उनको मूव आउट करेगी, बाहर एस डी आर एफ की टीम होगी, वो उनको एम्बुलेंस में लेके जाएगी, एम्बुलेंस के साथ साथ तमाम जो एस्कॉर्ट टीम है वो लेके जाएगी। यानी पूरी तरीके से एक अलग तस्वीर रहने वाली है, क्योंकि एक लंबा इंतजार हुआ बारह नवंबर से और आज जिस तारीख को आज हम मौजूद हैं, यानी सत्रह दिन पूरे हो चुके हैं।
और और राहुल और राहुल जो तस्वीरें जो तस्वीरें हम अपनी टीवी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं राहुल, वो तस्वीरें जो हम अंदर से देख रहे हैं, टनल के अंदर से हम देख रहे हैं, बिल्कुल जो एम्बुलेंस है वो आखिरी छोर पे पहुंची हुई है और हमें कुछ पाइप्स नजर आ रही हैं।
और कहा जाए
क्या राहुल इन्हीं पाइप्स के जरिए मजदूर बाहर आएंगे? क्योंकि हम देख रहे हैं एम्बुलेंस के ठीक पीछे बड़ी बड़ी पाइप्स हैं, क्या इन्हीं पाइप्स के अंदर मजदूर निकलेंगे? क्या इंफॉर्मेशन है?
जी जी मैं बिल्कुल बता पाऊंगा, जहां एक्सट्रीम मलबा पड़ा था उसके नीचे जहां एक टनल, जिस तरीके की हम बता रहे थे कि एक सेफ पैसेज टनल बनाई जाएगी और आठ सौ एम एम के पाइप हैं, वही एक टनल है जिसके जरिए उनको निकाला जाएगा। उसी मलबे के नीचे जिस तरीके से उसको रिमूव करके वो रूट बनाया गया था, एस्केप रूट, और उसी रूट से उनको निकाला जाएगा, जहां उनको व्यवस्थित तरीके से कुछ ही सेकंडों यानी कुछ ही मिनटों में उनको खींच लिया जाएगा। यानी जो दायरा था सत्तावन मीटर का, सत्तावन मीटर में जो पहुंचने में जितना वक्त लगा, निकालने में इतना वक्त नहीं लगेगा। यकीन मानिए जो ट्रॉली अंदर गई है, ट्रॉली और जिस रस्सी की बात हम कर रहे हैं, जो इक्विपमेंट्स उनके पास होते हैं, कुछ ही मिनटों में उनको लाया जाएगा। यानी जो ठीक टनल के सामने जो तस्वीरें आप देख रहे हैं उसके ठीक नीचे वो टनल बनाई गई थी। टनल यानी टनल के नीचे एक पाइप का हिस्सा जो ड्रिल करके डाला गया था, पुश करके पाइप डाला गया था, आठ सौ एम एम का पाइप था और जो लगभग सत्तावन मीटर था। जो दायरा पूरा कंप्लीट करने के बाद उस रेस्क्यू को अब पूरा किया जा रहा है। यानी कुछ ही देर में जिससे हम बात कर रहे हैं, मिनटों में जो रेस्क्यू और प्लान है, यानी कई प्लान जो बनाए गए थे, उस प्लान में ये कहा जाता है कि जब ऐसे रूट में किसी को निकालना हो तो व्यवस्थित तरीके से टीम वर्क होता है, यानी कौन आगे जाएगा, किस तरीके से उनको रखना है और किस तरीके से उन्हें मूव करना है, पुश बैक करना है और किस तरीके से कितनी जल्दी उनको आगे लेके आना है। यानी जल्दी से जल्दी कोशिश ये होगी कि उनको बाहर एम्बुलेंस में लाना है, क्योंकि कई ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है कि कहीं ना कहीं तबीयत अगर उनकी दुरुस्त है तो वो भी उनका ख्याल रखना है, मानसिक तौर पर बाहर आके किस तरीके की कोई तकलीफ ना हो, तो हर व्यवस्थित तरीके से टीम अंदर गई है। एक एम्बुलेंस में एक पेशेंट्स को लाया जाएगा, यहाँ इकतालीस एम्बुलेंस को लगाया गया है, क्योंकि इकतालीस की जो बात की गई थी वो इकतालीस लोग अंदर हैं। और ऐसे में ये यकीन मानिए अब जो सिलक्यारा टनल से जो एक रेस्क्यू था, सत्रहवें दिन वो पूरा हुआ।
तमाम एफर्ट्स टीम के, सरकार के, प्रशासन के, स्किल्ड लेबर्स के, जिसमें तमाम आर्मी ऑफिशियल्स हो, इंजीनियर्स विंग हो, एस डी आर एफ हो, एन डी आर एफ हो, यानी बखूबी एक ऐसा काम कर दिखाया है जो उम्मीद से परे था। यानी जो मुश्किलात थी, क्योंकि हमें वर्टिकल ड्रिल भी सोचना पड़ रहा था, क्योंकि मुश्किलात जो मलबे में आ रही थी, हार्ड स्टोन, बड़े बड़े गार्डर्स हो, लेकिन ये अब राहत की बात कि रेड माइनर्स आखिरी ड्रिल जो कुछ मीटर का पूरा करके उन इकतालीस मजदूरों को बाहर निकाला। यानी अब कुछ ही मिनटों में, यानी कुछ ही देर में वो तमाम लोग बाहर आ पाएंगे। यानी वो तस्वीर हम देखेंगे, वो परिवार साथ में है, परिवार को मनोबल बढ़ाने के लिए भेजा है, किसी चीज़ का एहसास ना हो ऐसा कि कोई उनके साथ नहीं है। लेकिन जिस तरीके की परेशानी जिन्होंने शुरुआत के दिनों में देखी उन इकतालीस लोगों ने, लेकिन अब वो टाइम उनको ना देखना पड़े। तो ऐसे में तमाम व्यवस्थाओं के बीच में आप।
ठीक है राहुल, ठीक है राहुल, टीवी स्क्रीन पे दो तस्वीरें अपने दर्शकों को बता दें, टीवी स्क्रीन पे दो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं। पहली तस्वीर टनल के अंदर की है जहां पर एम्बुलेंस पहुंच गई है, ठीक यहीं से मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा। दूसरी तस्वीर हम आपको टनल के बाहर की दिखा रहे हैं, एस डी आर एफ की टीमें, आर्मी की टीमें, मेडिकल की टीमें पूरी तरह से तैनात हैं। सत्रह दिनों बाद इकतालीस मजदूर जो जिंदगी की सबसे बड़ी जंग इस टनल के अंदर लड़ रहे थे और बाहर पूरा देश उनकी सलामती की, उनके बाहर निकलने की दुआएं मांग रहा था, वो दुआएं अब काम आई हैं। देश के उन तमाम engineers, S D R F, rescue team को भी बधाई दी जा रही है, क्योंकि ये मिशन अपने आप में बहुत मुश्किल था। एक के बाद एक इस मिशन में इतनी ज्यादा मुश्किलात आई थी कि हर दिन उम्मीद बनती थी और अगले ही पल उम्मीद टूट भी जाती थी। अमेरिका से जब ऑगर मशीन आई थी तो ये उम्मीद की जा रही थी कि बस एक ही दिन में अब मजदूर बाहर निकल आएंगे, लेकिन अमेरिका से जो ऑगर मशीन आई वो टूट जाती है, फिर उम्मीदें फिर टूटती हैं। उसके बाद कहा गया कि वर्टिकल ड्रिलिंग की जाएगी, यानी टनल का जो ऊपरी हिस्सा है वहां से ड्रिलिंग की जाएगी और मजदूरों को वहां से रेस्क्यू किया जाएगा। यानी टीमें प्लान ए से प्लान बी पे शिफ्ट हुई थी। लेकिन आज सुबह एक नई उम्मीद जगी जब मैनुअल ड्रिलिंग शुरू हुई और रैट माइनिंग की गई। रैट माइनिंग अपने दर्शकों को समझा दें, जैसे चूहे छेद करते हैं, आगे बढ़ते हैं और मिट्टी पीछे धकेलते हैं, ठीक उसी तरह से ये रैट माइनर्स टनल के अंदर जा रहे थे, जो बड़ी बड़ी पाइप है उसमें खुदाई कर रहे थे, मलबा बाहर निकल रहे थे, फिर अंदर जा रहे थे। तो उसी वजह से आज इतनी तेजी से इस rescue operation में बड़ी कामयाबी मिली है।
अब देखिए, जो आप कह रहे थे कि सी एम पुष्कर धामी पहुंच गए, बिल्कुल पहुंच गए, लेकिन वो टनल की ओर नहीं गए हैं ताकि rescue operation में कोई बाधा ना आए।
और पहली तस्वीर जैसे ही आएगी हम आपको दिखाएंगे, तो निगाहें मत हटाइएगा।
वो गए हैं नीचे की साइड में जो एडमिन ब्लॉक बना हुआ है, जहां पी एम ओ की टीम बैठती है, जहां पर संबंधित अधिकारी बैठते हैं, उनका काफिला सीधे उस तरफ गया है।
जिस पल का आपको इंतजार था, पूरा देश जिन इकतालीस मजदूरों के लिए दुआएं कर रहा था, वो पल कुछ ही मिनटों बाद, कुछ ही पलों बाद अब सामने आने वाला है।
तो जाहिर सी बात है, इस बात का एहसास होगा कि अगर वो मूव करेंगे टनल की ओर, अगर वो मूव करेंगे अंदर, तो जो एन डी आर एफ के जवान, जो मेडिकल स्टाफ लगा हुआ है निकालने में, फिर से चेक करने में, वो इस काम में बाधा होगी, क्योंकि प्रोटोकॉल के तहत सी एम की अपनी सिक्योरिटी उनके साथ लोग होते हैं।
ये दो तस्वीरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी ज्यादा हलचल वहां पे बढ़ गई है। अभी तक जो अपडेट हमारे सामने आया है, तीन से चार एम्बुलेंस टनल के अंदर मौजूद हैं, बाहर बाकी एम्बुलेंस, मेडिकल टीम्स, डॉक्टर्स की टीम पूरी तरह से तैनात कर दी गई है।
इसीलिए उन्होंने तय किया है कि वो एडमिन ब्लॉक की ओर जाए, जो कि नीचे के हिस्से की ओर है, और वहां से पूरे घटनाक्रम पर नजर रखें।
आर्मी के जवान, एस डी आर एफ, सरकार, प्रशासन, तमाम टीमें इस पल का इंतजार पिछले सत्रह दिनों से कर रहे थे।
इससे पहले वो इससे पहले वो मावली में लगातार रुके हुए थे पिछले कई दिनों से, एक मिनी सचिवालय बना हुआ था और वहीं से वो पूरा सी एम का काम देख रहे थे मुख्यमंत्री के तौर पर, सारी फाइलें निपटा रहे थे।
मेरे सहयोगी राहुल प्रकाश टनल साइट पर ही मौजूद हैं, हर एक तस्वीर आप तक पहुंचा रहे हैं।
और अब जबकि ऑपरेशन बिल्कुल अपने
Over to you Rahul.
देखिए, बिल्कुल जिस पल का इंतजार पूरा देश, वो परिवार, आप और हम कर रहे थे, बस पूरा होने वाला है। जो तस्वीरें मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, आप तमाम तस्वीरों को देख के समझें। वो देश जो जानना चाहता वो भी देखें कि टनल के अंदर जो एम्बुलेंस जा चुकी हैं, तमाम जो अधिकारी, तमाम जो डॉक्टर्स की टीम जा चुकी हैं, कुछ ही देर में उनको लेकर बाहर निकलने वाली है। जो उम्मीदें देश की थी, जो देवभूमि उत्तराखंड के लोगों की एक आस्था थी, उनकी दुआएं या तमाम लोगों की दुआएं वो काम आई हैं। जो मेहनत थी, तमाम जो मेहनत करने वाले लोगों की थी, वो काम आई है। सत्रहवें दिन तमाम वो चेहरे हमारे सामने।
और आप लोगों की दुआ से अच्छी खबर।
क्या क्या जानकारी मिल पा रही है सर, कितना देर और लगेगी?
कहा जा रहा है एक डेढ़ घंटे में निकाला जाएगा।
अच्छा, तो क्या पाइप वगैरह पहुंच पहुंच गया है, ऐसा कुछ जानकारी?
ऐसी कुछ हमें कंक्रीट जानकारी दी नहीं गई है, ना हमें आगे जाने भी दिया जा रहा है। हम लोग भी यहीं हैं, जैसे आप हैं वैसे हम लोग।
आपके यहाँ से सर कितने मजदूर हैं
हमारे यहाँ से आठ मजदूर हैं जी।
यूपी से? तो आ, आगे का क्या कार्यक्रम है आपका, कैसे लेकर जाएंगे उनको?
अब आगे के कार्यक्रम इनके अनुसार तय होंगे। पहले तो जो मेडिकल प्रोसीजर होगा उसके उपरांत हमें एयरलिफ्ट की व्यवस्था की है, वो मौसम की परिस्थिति के अनुसार हमें एयरफोर्स से कंफर्मेशन आ गई है और उस हिसाब से हम उनको लेके चले जाएंगे।
अच्छा, तो चिलियानी सौर से जो है सीधा लखनऊ एयरलिफ्ट कर लेंगे।
हाँ, अब तो ये देखना पड़ेगा कि ये कहाँ पे उनके हेलीकॉप्टर का उतरना हो पाता है और कहाँ से कहाँ तक जाते हैं।
हम्म।
तो सीधे सीधे तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, टनल के अंदर की ये तस्वीरें, एम्बुलेंस वहां पे मौजूद है। कुछ ही पलों बाद मजदूरों को निकालने का प्रोसेस वहां पे शुरू हो जाएगा। ये एम्बुलेंस जो आप टनल के अंदर देख रहे हैं, इन्हीं एम्बुलेंस के जरिए इन मजदूरों को अस्पताल पहुंचाया जाएगा। यानी डॉक्टर और मेडिकल टीम पहले से पूरी तरह से तैयार है। इस एम्बुलेंस के अंदर भी कहा जा रहा है मेडिकल टीम होगी और डॉक्टर्स भी मौजूद होंगे। एक एम्बुलेंस में एक ही मजदूर को ले जाया जाया जाएगा, यानी तैयारी वहां पर पूरी तरह से। एक बार फिर सीधा रुख करते हैं राहुल का। Rahul, over to you.
देखिए, तस्वीरें वही हैं। अभी मैं आपको जो दिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि लगातार जो डॉक्टरों की टीम है वो एन डी आर एफ और एस डी आर एफ के जवान जो अंदर मौजूद है एम्बुलेंस के साथ, वो निकलेंगे कुछ ही देर में। जिस तरीके की तैयारियां हैं, इकतालीस तो श्रमिक हैं जो पिछले सत्रह दिनों से थे, उस वक्त का उसका इंतजार जो हम कर रहे थे, बस वो कुछ ही पल में पूरा होने वाला है। जो आप यहाँ कोऑर्डिनेशन देख रहे हैं, जिस तरीके की व्यवस्थाएं देख रहे हैं, यानी उम्मीद कीजिए कि कुछ ही देर में बस वो तमाम एम्बुलेंस बाहर निकलने वाली हैं। पूरी तरीके से एक ग्रीन रूट उनको, यानी ग्रीन कॉरिडोर उनको मिलने वाला है और अस्पताल में पूरी तैयारियां कर ली गई हैं। जिस तरीके की बात की गई है, तमाम डॉक्टरों की टीम एक अस्पताल में तैयार बैठी है और मैक्सिमम जो डॉक्टरों का एक पैनल था जो यहाँ से मॉनिटर कर रहा था, वो उनको ब्रीफ दे रहे हैं कि क्या करना है। और दूसरी तरफ जो एम्बुलेंस में डॉक्टर जाएंगे वो पूरी तरीके से साजो सामान के साथ जाएंगे, क्योंकि उनका जिस तरीके से कहा जा रहा है बी पी हो और कहा जाए हार्ट बीट हो, हर तरीके की उनकी चेकअप जो है एम्बुलेंस में होगा। उसके बाद अस्पताल ले जाके उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जाएगा। लेकिन अभी तक जिस तरीके की तस्वीरें हैं, तमाम एम्बुलेंस अंदर जा चुकी हैं, बस कुछ ही देर का इंतज़ार और है जब हमारे सामने वो तमाम इकतालीस बंधु जो श्रमिक जो अंदर फंसे हैं वो बाहर आ पाएंगे। और तस्वीरें यही हैं, आप तस्वीरें देखें, लगातार मूवमेंट है, डॉक्टरों की टीम अंदर से बाहर आ रही है। यानी आप उम्मीद कीजिए कि कुछ देर की ही बात है जब तमाम एम्बुलेंस अंदर से निकलनी शुरू हो जाएंगी टनल के मुख्य द्वार से। और टनल के मुख्य द्वार के अंदर जो तस्वीरें हैं वो यही हैं कि किस तरीके से लोग जो हैं इंतज़ार कर रहे हैं। और तमाम वो लोग, आप, हम पूरे देशवासी, क्योंकि आखिरी मलबा जो कहा जा रहा है जो निकाला गया था, उसके बाद जो पाइप पाइप को पुश किया गया था, उसके बाद एक बातचीत का दौर हुआ, तमाम जो टेक्निकल टीम थी उन्होंने आपस में बात करी, जिसके बाद ये कहा गया कि किस तरीके से एस्केप रूट होना चाहिए।
टनल के भीतर टनल के भीतर जो डॉक्टर्स गए थे उनकी टीम में से कुछ डॉक्टर्स अब वापस आते हुए दिखाई दे रहे हैं। मेरे सहयोगी दिखाएंगे किस तरीके से टनल के भीतर जो डॉक्टर्स गए थे एक अस्थायी अस्पताल बनाया गया है। उन मजदूरों के हेल्थ चेकअप के लिए एक अस्थायी अस्पताल बनाया गया है।
तो अंदर जो टेक्निकल विशेषज्ञ तमाम जो हैं वो अंदर मौजूद है।
कुछ डॉक्टर्स अब आते हुए वापस दिखाई दिए हैं हमें, यानी कि अब वो ये सूचना दे रहे हैं कि उनके स्वास्थ्य के बारे में उनके पास में क्या जानकारी है, उन्हें किस तरह के और आगे उपचार की जरूरत हो सकती है।
जब एम्बुलेंस को लगाया गया तो किस तरीके से उनको लाना है उसका एक एस्केप रूट तैयार किया गया। एन डी आर एफ की जो टीम पहले जा चुकी थी, जो हमने पहले तस्वीरों में दिखाया कि वो तमाम साजो सामान इक्विपमेंट के साथ उस एस्केप रूट यानी उस टनल के जो अंदर जो आठ सौ एम एम का पाइप है वो डालेंगी, वो जाएंगे, वो उनको खींच के लेके आएंगे।
और टनल के भीतर अब हलचल बढ़ती हुई, क्योंकि अब एम्बुलेंस भीतर एक एक करके दाखिल होगी। कुछ खास जरूरी सामान एक और गाड़ी से भीतर लेकर जाया जा रहा है।
और जब उनको लाएंगे तो एम्बुलेंस में एक एक के जो श्रमिक हैं उनको रखकर डॉक्टरों की टीम उनको इस इसी रास्ते से होते हुए चिन्याली सोड़ जो अस्पताल है वहां लेके जाएगा, जहां एयर एम्बुलेंस की व्यवस्था भी उनके लिए की गई है।
एक और एम्बुलेंस जिसमें कि कुछ खास सामान है कि हम कैसे कर सकते हैं, वो टनल के भीतर अब दाखिल होगा। कुछ डॉक्टर्स यहाँ से वापस लौटे हैं और जिस तरह से हम जानकारी दे रहे हैं अपने दर्शकों को, इस टनल के अंदर ही जहां ऑपरेशन कंप्लीट हो रहा है वहीं एक अस्थायी अस्पताल बनाया गया है।
लगता है जरूरत पड़ेगी तो एम्स ऋषिकेश उनको ले जाया जाएगा। लेकिन जिस तरीके की अभी हलचल है, तेजी है, उसमें माना जा रहा है कि बस कुछ ही देर कुछ ही देर में यहाँ से वो इकतालीस श्रमिक जो हैं वो निकलने वाले हैं।
उन तमाम मजदूरों के लिए
तस्वीरें बेहद अहम है, इंतज़ार बहुत लंबा हो गया है, वक्त बहुत बीत गया है, सबने इंतज़ार किया, सबको आशा थी, काम करने वाले
कहीं आगों को कोई बड़ा नुकसान ना हो जाए
लेकिन लेकिन राहुल एक सवाल एक सवाल
और इंतज़ार करने वाले दोनों एक
और इसीलिए
एक राहुल
इंतज़ार कर रहे थे कि कैसे होगा।
अभी एक
एक सवाल एक आम दर्शक की तरह ये भी है यहाँ पे, क्योंकि क्या मजदूरों को सीधा एम्बुलेंस में बिठाया जाएगा और अस्पताल ले जाया जाएगा, या फिर हो सकता है मीडिया के सामने एक मैसेज देने की कोशिश की जाए कि हम सुरक्षित बाहर निकल आए हैं।
लेकिन
और ये एम्बुलेंस चल रही है, ये एम्बुलेंस चल रही है, एम्बुलेंस चल रही है। राहुल, क्या ये माने कोई बाहर आ रहा है? क्योंकि हलचल जो हमें देखने को मिल रही है गुफा के अंदर से, ये पहली एम्बुलेंस बाहर आ चुकी है। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। हालांकि अभी इसमें कंफर्म नहीं हुआ है कि क्या इस एम्बुलेंस में मजदूर अभी आ गए हैं या जो प्रोसेस है मजदूरों को निकलने का वो शुरू हो गया, लेकिन अपने आप में ये बड़ी दिलचस्प और चौंकाने वाली तस्वीरें हैं, क्योंकि पिछले सत्रह दिनों से देश के ये इकतालीस मजदूर अपनी जिंदगी की जंग लड़ रहे थे। आज ये जंग जीत गए हैं। वो कुछ ही पलों बाद ये टनल के अंदर जो आप देख रहे हैं, इन्हीं पाइप्स के अंदर से मजदूर एक के बाद एक निकलना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही वो मजदूर बाहर निकलेंगे, इन्हीं एम्बुलेंस में उनको बिठाया जाएगा। हल्की सी राहुल, हल्की सी भी हलचल हो रही है तो उम्मीद ये लग रहा है कि नहीं शायद बाहर निकला है, लेकिन अभी नहीं निकले हैं जो तस्वीर हम देख पा रहे हैं। Rahul, over to you.
देखिए देखिए उम्मीद वही है कि जरा सी हलचल होती है, हमें लगता है कि आ जाएंगे। हालांकि वो पूरा प्लान रूट जो है वो तैयार है। अभी जिस तरीके की एम्बुलेंस की बात कर रहे हैं, इससे पहले वो एक ड्रिल टाइप का, यानी कहा जाए कि वो कोशिश कर रहे थे, समझने की कोशिश कर रहे थे कि अगर एम्बुलेंस को लाया जाएगा तो कैसे लाया जाएगा, उसको अंदर कैसे भेजा जाएगा। तो जिस तरीके से अब आप देख रहे हैं जो एम्बुलेंस अंदर जा रही है, ऐसी तीन एम्बुलेंस पहले जा चुकी हैं, यानी उनको अंदर जाना जिस तरीके से था उस तरीके से उनको व्यवस्थित किया गया है।
संजय, सबके बीच में एक तस्वीर और दिखा देता हूँ जिस चीज को लेकर के आशंका थी, हम लोग भी जब चर्चा कर रहे थे यही कर रहे थे कि मौसम खराब हो सकता है और उसके बाद अलर्ट भी था कि ये मौसम खराब हो सकता है, येलो अलर्ट था।
और जिस तरीके से एन डी आर एफ एस डी आर एफ के जवान उनके साथ हैं और जिस तरीके से डॉक्टरों की टीम के साथ हैं, वो इसी तरीके से मूवमेंट में जाएंगे। यानी उसके बाद जो बाहर फ्रंट गेट है जहां आपको पुलिसकर्मी दिख रहे होंगे, उनको खोल दिया जाएगा, यानी एक सायरन बजेगा और यानी कहा जाए कि एक प्रोटोकॉल होगा, एक मैसेज सर्कुलेट होगा, जिसके बाद ये पूरा रूट बंद कर दिया जाएगा।
लेकिन फिलहाल इतना जरूर कहा जाएगा कि ऊपर वाले ने भी अपनी कृपा बनाए रखी है। भले ही बादल आए, उसके बाद बारिश हुई, लेकिन उसके बाद वो बादल निकल गए और अभी सूर्य देवता लुका छुपी का खेल जरूर खेल रहे हैं, लेकिन अभी भी बारिश फिलहाल जो है रुकी हुई है।
सिर्फ एम्बुलेंस और एस्कॉर्ट टीम उनके साथ होगी जो उनको अस्पताल पहुंचाएगी। और ये जिस तरीके से एक एक करके तमाम जो एम्बुलेंस हैं वो मूवमेंट में हैं और जिस तरीके से लगाई गई हैं, अब तक पांच एम्बुलेंस ऐसी हैं जो अंदर जा चुकी हैं।
यानी ये कहा जाए, जिस बात का हम लोग जिक्र कर रहे हैं ना कि जो लोगों की आत्मा है यहाँ पर अब क्योंकि भोलेनाथ का आशीर्वाद मिल गया है और अपना का आशीर्वाद मिल गया है, लिहाजा rescue operation पूरी तरीके से सफल होगा।
आप यकीन रखिए कि तैयारी लगभग पूरी है, बस कुछ ही देर का इंतजार और है। इसी रास्ते से, इसी जगह से तमाम उन लोगों को हम देखेंगे।
तो अब लोग आपके लिए चर्चा तो कर ही रहे हैं ना आसपास
रही बात आप जिसका जो आप सवाल कर रहे थे क्या उनको यहाँ सामने लाया जाएगा, फिलहाल ऐसी कोई चर्चा नहीं है।
संजय?
पहले उनके स्वास्थ्य और पहले उनकी देखभाल की बात की जा रही है कि उनको किस तरीके से ट्रीटमेंट दिया जाएगा। उनको फिलहाल ग्रीन कॉरिडोर में एस्कॉर्ट करते हुए यहाँ से लेकर जाया जाएगा, यानी वो सामने नहीं होंगे। लेकिन ये ज़रूर है कि उसके बाद एक ब्रीफिंग ज़रूर हो जो पूरी तस्वीर हमें दिखाए। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि परिवार के लोग हैं, उनको भी साथ में जाना है, तो वो भी अंदर मौजूद रहेंगे। और ऐसे में जब वो साथ जाएंगे तो जाहिर सी बात है एक वो जो जो आप और हम या तमाम देश के लोग जानना चाहते थे कि वो क्या कैसे होंगे, यानी वो तभी जब हम परिवार वालों से जब हमने बात करी उन्होंने कहा था कि सब सुरक्षित हैं और यही है सुरक्षित, जो तमाम लोग सुरक्षित होते हुए खुश होते हुए बाहर निकले। और तस्वीर वही होगी जो आप और हम इंतज़ार कर रहे हैं। बस कुछ ही देर का समय बाकी रह गया है और जिस तरीके से लोग लगातार अंदर आ रहे हैं, लग रहा है कि बस कुछ देर में आए ही जाएंगे और एम्बुलेंस लगातार अंदर जा रही है, तो अब उम्मीद कर सकते हैं कुछ ही पल का इंतजार।
ठीक है ठीक है राहुल, अपने दर्शकों को एक बार फिर बता दें, आपकी टीवी स्क्रीन पे हम दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। ये दो तस्वीरें आज के दिन के लिए काफी महत्वपूर्ण हैं। वो इकतालीस मजदूर जो पिछले सत्रह दिनों से टनल के अंदर फंसे हुए थे, अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी जंग लड़ रहे थे, आज उस जंग को जीतकर वो मजदूर बाहर आने वाले हैं। ये तस्वीर आप देखिए, ये ठीक टनल के अंदर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और उस छोर की तस्वीर दिखा रहे हैं जहां से मजदूर निकलेंगे। आपको हो सकता है इन एम्बुलेंस के पीछे पाइप के कुछ हिस्से नजर आ रहे हो या पाइप का जो आगे वाला फेस है वो नजर आ रहा हो। ठीक यहीं से मजदूर वो बाहर आएंगे, एम्बुलेंस में बैठेंगे और सीधे उन्हें अस्पताल ले जाया जाएगा। यानी तैयारी प्रोसेस जो है वो पूरा कर लिया गया लगभग लगभग। अब इंतजार है कि वो rescue operation का जो आखिरी चरण है, यानी ड्रिलिंग का जो काम था वो खत्म हो गया है। अब अगला काम है मजदूरों को सही तरीके से बाहर निकालना और सुरक्षित तरीके से अस्पताल पहुंचाना। ये एक प्रोसेस बचा हुआ है। ये वो तस्वीर जैसे ही सामने आएगी हम आपको सबसे पहले News24 पे दिखाएंगे, क्योंकि ग्राउंड जीरो पे हमारे संवाददाता बने हुए हैं। पिछले सत्रह दिनों से इस rescue operation की हर एक अपडेट हमने बड़ी जिम्मेदारी से आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। जब प्लान ए पे काम हो रहा था तब भी आपको दिखाया था, और प्लान बी यानी इसी रेस्क्यू टीम ने जब प्लान बी किया था, वर्टिकल ड्रिलिंग यानी पहाड़ के ऊपर हिस्से से वहां पे वर्टिकल ड्रिलिंग शुरू कर दी थी। लेकिन आज सुबह आज सुबह एक खुशखबरी सामने आई कि जो रेस्क्यू टीम है रैट माइनर्स यानी जो छोर है टनल के अंदर से जहां पे माइनिंग हो रही थी, मैनुअल ड्रिलिंग हो रही थी, वो मजदूरों के करीब पहुंच गए हैं। और आज दोपहर लगभग लगभग डेढ़ बजे के करीब हलचल वहां पे देखने को मिली और खबर यह भी आई कि ड्रिलिंग पूरी हो चुकी है, यानी खुदाई का जो काम होना था वो लगभग पूरा हो चुका है। रेस्क्यू टीमें मजदूरों तक पहुंच गई हैं। अब सिर्फ इवैक्यूएशन का काम वहां पे बचा, यानी उनको उस जगह से निकालकर सुरक्षित अस्पताल पहुंचाने का काम शुरू हो जाएगा। एक बार फिर सीधा रुक करते हैं मेरे सहयोगी राहुल प्रकाश का। राहुल, हम देख रहे हैं कतारबद्ध लाइन में एक के बाद एक एम्बुलेंस अंदर जा रही है।
देखिए, बस कुछ ही पल का इंतजार है, जिसका इंतजार आप हम पूरे देश कर रहे हैं। और यहाँ के गांव वाले, जो पूरे गांव वालों को जब पता चला कि वो बाहर निकलने वाले हैं तो तमाम लोग यहाँ इकट्ठे हो गए। दूसरी तरफ जो रेस्क्यू का जो हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से जो प्लान बनाया गया एस्केप रूट, ग्रीन कॉरिडोर, आप देख लीजिए, आप तस्वीरों के माध्यम से समझ सकते हैं कि किस तरीके की टीमें कहाँ कहाँ व्यवस्थित हैं। अंदर जिस तरीके से गेट पर अगर आप देखेंगे उत्तराखंड पुलिस के जवान हैं, I T B P के जवान हैं। अंदर जो टीम रेस्क्यू के लिए गई है वो N D R F, S D R F गई है, साथ में जो ऑफिशियल्स हैं वो हैं और डॉक्टरों की टीम है, एम्बुलेंस जो गई हैं वो मौजूद है। उनके साथ जो एस डी आर एफ के जवान, जब एन डी आर एफ के जवान उनको रेस्क्यू करेंगे तो एस डी आर एफ के जवान अपने साथ उनको एम्बुलेंस में डॉक्टरों की टीम के साथ लेकर इसी रूट से निकलेंगे। जो रूट आप देख रहे हैं इसी रूट से एस्कॉर्ट करते हुए एक जो आपको मैंने बताया कि एक मैसेज सर्कुलेट होगा, जिसके बाद ये पूरा रूट खाली कर दिया जाएगा और इसी रूट से होते हुए वो चिन्यालीसौड़ अस्पताल जाएंगे। दूसरी तरफ आप आर्मी ऑफिशियल्स देख रहे होंगे, इंजीनियर विंग जो लगातार इस रेस्क्यू में पैरेलल ड्रिफ्ट बनाने की जो कोशिश कर रही थी वो थी, और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो एन डी आर एफ के जो बाहर मौजूद हैं और तमाम वो लोग हैं जो इस वक्त नज़र टिकाए बैठे हैं कि कुछ ही देर में जो इकतालीस लोग हैं उनको बाहर लाया जाएगा। और इसी जरिए इसी के जरिए यानी जो इसी टनल के मुख्य द्वार से जो पहले दिन से लगातार कोशिश थी कि इसी मुख्य द्वार से निकलेंगे, हालांकि कुछ अड़चनें जरूर आई थी जिसके लिए वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और
ठीक है राहुल, लौटेंगे लौटेंगे आपके पास।